दोस्तो KGF Chapter 2 के टीजर ने पूरे देश भर क्या दुनिया भर में तहलका मचा दिया और कितनी बड़ी ये फिल्म होने वाली है ये तो अंदाजा हम सभी को हो गया क्योंकि दोस्तो दर्शकों ने इसके टीजर को इतना प्यार दिया लेकिन आपको बता दे दोस्तो रॉकिंग स्टार यश यहाँ पे टकर लेंगे खिलाडी कुमार अक्षे कुमार से जी आपने बिल्कुल सही सुना ये कैसे होगा हम आपको बता देते हैं जैसा कि दोस्तो आप सब भी जानते हैं कि बैल बॉटम की रिलीज डेट 13 अपरिल फिक्स कर दी गई है वहीं दोस्तो आपको बता दे के जी आफ के मेकर्स चाह रहे हैं कि के जी आफ चैप्रे 2 27 अपरिल को सिनेमा घर में रिलीज हो अगर ऐसा होता है तो दो बड़ी फिल्में एक ही महीने में दो सब्ता के भीतर रिलीज हो जाएगी कहीं न कहीं दोस्तों यहाँ पर दौनों ही फिल्मों को थोड़ा सा असर पड़ सकता है वहीं अक्षी कुमार की बात करें तो अक्षी कुमार हिट मशीन है लेकिन केजी अफ की बात करें तो दोस्तों यह मोस्ट अवेटेट फिल्म है इस चीज का फायदा बेल बॉटम को उठाना पड़ सकता है लेकिन बैल बॉटम भी दोस्तों सिनेमा घर में काफी धासू रूप से एंट्री लेगी क्योंकि अक्षी कुमार का लोकिस में काफी ज़्यादा पसंद किया गया है और अक्षी कुमार को दर्शक ने खूप चाहा है और अक्षी कुमार की फिल्में अक्सर हमेशा दोस्तों अच्छी ही साबित होती है केजिएफ चैप्टर टू बाहु बले टूप जैसे सुनामी हुई तो शायद बैल बॉटम नहीं टिक पाएगी लेगन अगर केजिएफ चैप्टर टू में स्टोरी लाइनप थोड़ी सी भी कमजोर पड़ी तो अक्षे कुमार के आगे कोई सा भी बड़ा एक्टर हो शायद वो संबल नहीं पाएगा ऐसे में इस बार रॉकिंग स्टार यश के सामने चुनाओती है खिलाडी कुमार अक्षे की दोस्तो आपको क्या लगता है अगर दोनों ही फिल्म में दो सब्ता के भीतर रिलीज होती है तो कि एक दूसरे के कलेक्शन मे यहाँ पर रोक थाम मचाएगी या फिर दोनों ही काफी कारगर सावित होगी और दोस्तो इन में से कौन होगा विजेता कॉमेंट सेक्शन में अपना जवाब जरूर दें लाइक फोर बेल बॉटम कमेंट फोर केजिएफ चेप्टर टू और सब्सक्राइब करना ना भूले देखो देखो दोस्तों तकि आपको आने वाली हर कबर यह मिल जाए सबसे पहले